आज मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी एकदम क्रिस्पी instant dosa की रेसिपी, जो बनाने में बहुत आसान है और जब भी डोसा खाने का मन करे तब ये instant dosa बना सकते हो। और परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ आटा और सब्जियों का यूज़ करके बैटर बनाएंगे तो आपका डोसा भी इसी तरह एकदम क्रिस्पी बनेंगे। साथ में बहुत ही टेस्टी चटनी बनाएंगे।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सबसे पहले डोसा बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ डेढ़ कप चावल का आटा लिया है। चावल का आटा हमें एकदम बारीक वाला लेना है। अब इसमें एक टेबलस्पून बेसन और एक टेबलस्पून सूजी ऐड करेंगे, जिससे डोसा एकदम क्रिस्पी बनेंगे। और इसमें आधा कप बारीक कटी हुई कैबेज और आधा कप बारीक कटा हुआ कैप्सिकम और वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। कैप्सिकम और कैबेज को चॉपर में एकदम बारीक कट करना है और टमाटर को भी नाइफ से एकदम बारीक कट करना है। अब यहाँ छः से सात बारीक कटा हुआ करी पत्ता, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया लिया है, वो भी ऐड कर देंगे। और इसमें एक टीस्पून नमक, आधी टीस्पून जीरा, वन फोर्थ टीस्पून हींग और आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और एक कप पानी ऐड करके बैटर को अच्छे से घोल देंगे। पानी हमें थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है, जिससे बैटर में लम्स नहीं होंगे। अभी एक कप पानी और ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियां और आटे को अच्छे से मिक्स कर लेना है। टोटल हम चार कप पानी का यूज़ करेंगे, पर इसी तरह हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और बैटर को अच्छे से घोल देंगे, जिससे बैटर में लम्स नहीं होगा। अभी एक कप पानी और ऐड करेंगे, यानी मैंने अभी टोटल तीन कप पानी ऐड किया है। देखिए बैटर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक कप पानी और ऐड कर देंगे, यानी टोटल मैंने चार कप पानी का यूज़ किया है। अब एक बार चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी भी चेक कर लेंगे। अब बैटर को हम दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तब तक हम बहुत ही टेस्टी चटनी बनाएंगे। उसके लिए पैन में एक टीस्पून ऑयल डाल देंगे। अब एक टेबलस्पून सींगदाना और एक टेबलस्पून रोस्टेड चना दाल ऐड करेंगे और स्लो फ्लेम पर हल्का सौते कर देंगे। देखिए दो से ढाई मिनट में इस तरह हल्का सौते हो जाने के बाद इसे छोटे मिक्सचर बाउल में डाल देंगे और इसमें वन फोर्थ कप ताज़ा नारियल के टुकड़े और दो छोटे इमली के टुकड़े, आधी टीस्पून नमक, वन फोर्थ टीस्पून जीरा और आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालकर बिना पानी हमें पहले क्रश कर लेना है। अब इसमें आधा कप पानी ऐड करके क्रश कर लेंगे। देखिए चटनी बनकर तैयार है। अब इसमें हम तड़का करेंगे। उसके लिए तड़का पैन में एक टीस्पून ऑयल डाल देंगे और इसमें वन फोर्थ टीस्पून राई डालकर राई को चटकने देंगे और वन फोर्थ टीस्पून हींग डाल देंगे और एक सूखी लाल मिर्च डालकर गैस बंद कर देंगे और सात से आठ करी पत्ते डालकर हल्का सौते हो जाने के बाद तड़का को चटनी में ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर तैयार है। अब डोसा बनाने के लिए बैटर को चेक कर लेंगे और बैटर को इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि आटा नीचे बैठ जाएगा और पानी ऊपर हो जाएगा, तो अच्छे से मिक्स करना है। और बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, इस तरह रनी कंसिस्टेंसी में रखेंगे। अगर आपको थोड़ा पानी कम लग रहा है तो आप वन फोर्थ कप पानी ऐड कर सकते हो। अब डोसा बनाने के लिए इस तरह एज वाला कप का यूज़ करेंगे, जिससे हमें बैटर पोर करने में आसान रहेगा। अब कप से भी हमें बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे आटा और पानी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब डोसा बनाने के लिए मैंने नॉनस्टिक पैन गरम करने रख दिया है और एक बार गीले कपड़े से पोंछ लेंगे और गैस की फ्लेम हाई रख के तवे को एकदम गरम कर लेंगे। फिर इस तरह बैटर को डाल देंगे। ये डोसा बैटर को हमें तवे में बाहर की तरफ से अंदर की तरफ बैटर डालना है। जनरली हम डोसा बैटर अंदर की तरफ से बाहर की तरफ स्प्रेड करते हैं। अब गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। अब डेढ़ से दो मिनट के बाद डोसा ऊपर से थोड़ा ड्राई हो जाने के बाद थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इस तरह चम्मच से थोड़ा स्प्रेड कर देंगे और वापस हमें मीडियम फ्लेम पर पकने देना है। अब एक से डेढ़ मिनट के बाद देखिए डोसा ऊपर से इस तरह ब्राउन हो जाए तब साइड चेंज कर देंगे और वापस हम एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने देंगे। अगर आपको ये डोसा ज़्यादा क्रिस्पी नहीं चाहिए तो आप इसे एक ही बाजू पकाएंगे और इस तरह दोनों बाजू से पकाएंगे तो डोसा एकदम क्रिस्पी बनेगा। नॉर्मल डोसा से ये डोसा पकाने में थोड़ा टाइम लगता है। एक डोसा पकने में तीन से चार मिनट लगेगी। अब डोसा बनकर रेडी है तो इसे हम फोल्ड कर देंगे और सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। अब दूसरा डोसा बनाने से पहले तवे को वापस एक बार पोंछ लेना है और गैस की फ्लेम हाई कर देंगे और बैटर को भी हमें अच्छे से एक बार मिक्स करके फिर बैटर को बाहर से अंदर की तरफ डाल देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखकर पकने देंगे। और डोसा ऊपर से इस तरह ड्राई हो जाने के बाद थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और चम्मच से स्प्रेड करके पकने देंगे। और दो से ढाई मिनट में डोसा ऊपर से थोड़ा ब्राउन हो जाएगा तब साइड चेंज करके वापस पकने देंगे और फिर सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे।
बहुत ही मज़ेदार गर्मा गर्म instant dosa बनकर रेडी है। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगते हैं, तो इसे आप चटनी के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो इसे आप डिनर के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना।
Thank you so much for watching.